हेलो स्टूडेंट, आप कैसे हैं? मैं वीरेंद्र कुमार जायसवाल आपका स्वागत करता हूं आपके और हमारे यूट्यूब चैनल Vulture Adda पे। इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बच्चों एक बार फिर से कहूंगा कि इस हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिए। जो हमारे नए यूजर्स हैं, नए व्यूअर हैं, मैं उनको फिर से बोलूँगा बच्चों देखिए, आप आपको प्रीवियस लेक्चर अगर देखना हो, ठीक है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जा सकते हैं, एज वेल एज आप जब वीडियो देखेंगे राइट कॉर्नर पे आइकन बना होगा आई सिंबल का, उस पर आप क्लिक करेंगे आप तो जितने भी प्रीवियस वीडियो चले होंगे, चाहे वो क्लास ट्वेल्थ के हो, चाहे इलेवेंथ के हो, चाहे जेई के, आप उसको देख सकते हैं। और जो पुराने व्यूअर हैं, प्लीज़ अगर आपको पसंद करे, पसंद आए तो उसे शेयर करिए, ठीक है। तो प्रीवियस लेक्चर में जो हमने जेई क्लास में पढ़ा था बच्चों, हमने मॉड के बारे में पढ़ा था, Mod Inequality के बारे में पढ़ा था, कैसे Mod Inequality को सॉल्व करते हैं, और उस पर कुछ क्वेश्चन लिया था, ठीक है। आज हम लोग मॉड विद इन मॉड वाला टॉपिक लेंगे, मॉड के अंदर मॉड हो तो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, और कुछ जेई के क्वेश्चन लेंगे जो प्रीवियस ईयर पेपर्स में आए होंगे, ठीक है। तो बच्चों मैं फिर से कहूँगा, अगर लेक्चर पसंद आए तो जरूर लाइक करने से चूका मत करिए, क्योंकि लाइक करते तो मेरा मोटिवेशन जरूर बढ़ता है, ठीक है। तो इस बात को आप भी ध्यान रखिए, जैसे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा तो मैं और मन लगा के पढ़ाऊंगा आपको। तो आज का लेक्चर जो है बच्चों, एक क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं मैं, ठीक है। जो लास्ट क्लास में जहां पे हमने लेक्चर समाप्त किया था उसी से स्टार्ट कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन लेके। जैसे अगर देखा जाए, क्वेश्चन लिया मैंने बच्चों आपके लिए, ये दिया हुआ है x square plus x minus two, x square minus two x minus eight equal to three x plus two, ठीक है। ये हमने क्वेश्चन ले लिया है, ठीक। इस क्वेश्चन को हम लोग को सॉल्व करना है, ओके। और हमें x का सोल्यूशन सेट बताना है कि कि क्या क्या आंसर हो सकते हैं, इसका सोल्यूशन क्या क्या हो सकता है, इस बारे में हमें डिस्कस करना है। तो देखो, अगर ये इनइक्वालिटी दे दिया गया है, ये इक्वेशन दिया, मॉड इक्वेशन दिया हुआ है, तो तीन मॉड दिख रहे हैं बच्चों। अगर इसको फैक्टराइजेशन होगा तो दो इसमें आएंगे, दो इसमें आएंगे, एक इसमें आएंगे, कितने हो गए, पांच हो गए। और पांच अगर मॉड को अगर मैं सॉल्व करना हो जाए बच्चों, ठीक है, पांच नंबर लाइन बनाएंगे, छह केसेस बनेंगे, it's taking too long, okay. But अगर थोड़ा सा डिफरेंट वे से सोचा जाए, जैसा हमने पढ़ा था, डिफरेंट वे में हमने क्या सोचा था, अगर ध्यान दो इसमें देखो ये वाला जो टर्म दिया हुआ है, क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, x square x minus two जो लिखा हुआ है इसको एज इट इज रहने देता हूँ मैं। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ बच्चों, x square x plus minus two, यहाँ पे माइनस कर दिया जाए, x square minus two x minus eight से।
इससे क्या होगा, इसको ओपन करके देखो आप, अगर इसको ओपन करोगे बच्चों x square plus x minus two और माइनस अंदर लेते जाओ तो minus x square minus minus plus two x minus eight minus minus plus हो जाएगा। इससे तो ये कैंसिल हो गया। टू एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, एट में टू सब्ट्रैक्ट करोगे बच्चों कितना आ जाएगा, प्लस सिक्स आ जाएगा। तो आप थ्री कॉमन ले लो तो एक्स प्लस टू मिल जाएगा आपको। और देखो यही दिया हुआ है आपको यहाँ पे, ठीक है। मतलब ये आपका ए बन गया, ये आपका बी बन गया बच्चों, और ये ए और ये बी बन गया, ठीक है। बात समझ में आ रहा है? Mod of A plus mod of B equal to mod of A minus B अगर दिया हुआ था तो हमने क्या कंडीशन पढ़ा था, याद है आपको? अगर ऐसा कहीं है तो हमने पढ़ा हुआ था बच्चों, वहां पे पढ़ा था हमने if mod A plus mod B equal to mod of A minus B, अगर ये हो जाए तो इफ एंड ओनली इफ बच्चों ये कंडीशन तभी होल्ड करता था जब A into B less than equal to zero होता था, ठीक है। ये हमने पढ़ा था प्रीवियस क्लास में। तो यहाँ पे अगर ध्यान दिया जाए, यहाँ पे हमारे पास क्या है भाई, यहाँ पे एक्स स्क्वायर ए है minus two into x square minus two x minus eight less than equal to zero हो जाएगा। ओके, अगर मैं इसका मिडिल टर्म स्प्लिट करूं बच्चों तो क्या आने वाला है, x square plus two x minus x minus two आ जाएगा, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर, और यहाँ से हमारे पास मिलने वाला है, ठीक है, four x minus two x, four plus two हो जाएगा, यहाँ प्लस फोर होगा, अब सही है, प्लस नहीं नहीं ये प्लस रुक जाइए, यहाँ यहाँ माइनस होगा, यहाँ प्लस कर दीजिए, अब सही है। यहाँ माइनस एट हो जाएगा, less than equal to zero हो जाएगा। और यहाँ से फैक्टराइजेशन करें तो एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस टू हो जाएगा, यहाँ माइनस वन कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस टू आ गया बच्चों। एंड देन फर्दर यहाँ से एक्स कॉमन ले लेंगे तो x minus four plus two common लेंगे तो एक्स माइनस फोर आ जाएगा। और यहाँ देखिए फाइनली आपके पास यहाँ x plus two x minus one मिलेगा यहाँ से, और यहाँ पे देखिए x plus two x minus four मिल गया। या इसको आप लिख सकते हो x minus one x x minus four x plus two का whole square less than equal to zero, ठीक है। अगर इसकी बात करते हैं बच्चों, ये तो अलग ही बात है, इसका तो नॉट इक्वल टू जीरो। यहाँ पे देखो इस कंडीशन में इसको जीरो माइनस टू अगर रखें तो पूरा पूरा जीरो, तो माइनस टू एक सोल्यूशन तो दिख ही रहा है। और यहाँ पे देखो आप इसके ऊपर नंबर लाइन बनाओगे आप, ठीक है, अगर इसके अकॉर्डिंग नंबर लाइन बनाओगे आप, ठीक है, क्या मिलने वाला है देखो आप, वन फोर और वन मिलेगा, प्लस माइनस प्लस, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन सेट आप लिख सकते हो यहाँ से x belong one comma four और माइनस टू रखने पे भी जीरो हो रहा है बच्चों, तो यूनियन माइनस टू लिख दीजिए आप, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अदरवाइज जैसे बच्चों पांच मॉड के बना अलग अलग फैक्टराइजेशन करना पड़ता, बहुत लंबा चला जाता। This is the easy matter to solve this question, okay.
आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। कुछ क्वेश्चन और लेता हूं मैं बच्चों। सॉल्व करने के लिए ना देखो आपको सोचना होगा, ऐसा नहीं तुरंत सॉल्व करने लगा करो, पहले सोचा करो कुछ और भी पॉसिबल है क्या। नहीं कि ऐसा नहीं कि सीधे मॉड देखा तो सर ने बोला है मॉड सॉल्व करना है तो सॉल्व करने शुरू कर दिया, नहीं। सॉल्व करने पहले आप देखो कुछ और भी मेथड हो सकता है कि वही एक मेथड जो हम लोग प्रोसीजर वाइज देखा है हम लोगों ने, ठीक है। एक क्वेश्चन और लेते हैं जो प्रीवियस ईयर जेई में आया हुआ था, 2002 में आया हुआ जेई में बच्चों, उस क्वेश्चन को लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन दिया हुआ है, <coughs> sorry, the set of all real numbers x for which x square minus mod x plus 2 plus x is greater than 0 is, option दिया है बच्चों माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू यूनियन टू से इनफाइनाइट। सेकेंड ऑप्शन दिया है आपको माइनस इनफाइनाइट से minus root two union root two से plus infinite. Now third option given here minus infinite से माइनस वन यूनियन वन से infinite, and the last option given here root two से इनफाइनाइट। ये क्वेश्चन बच्चों याद रखिए जेई 2002 में आया था ये, ठीक है। आपने मॉड पढ़ रखा है, अब इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो इसके अंदर मॉड कितने दिया हुआ है, ध्यान दो कितना मॉड है भाई, एक सिंगल मॉड है ना, ठीक है, एक ही सिंगल मॉड है। तो एक सिंगल मॉड को सॉल्व करने का मेथड क्या बताया था, इसमें कोई शॉर्टकट तो लगा नहीं सकते, आप बेसिक पे ही जाना पड़ेगा। अब बेसिक हमने क्या सीखा था उस पर आते हैं। हमने वहां पे ये सीखा था कि जो भी हमारे पास इक्वेशन दिया गया है, ये जो इक्वेशन दिया है इस पे एक सिंगल मॉड पे हमने केस बनाना सीखा था बच्चों। केस बनाते हैं, केस फर्स्ट। केस फर्स्ट हमने केस बनाया था कि इफ एक्स प्लस टू क्या हो जाए, लेस देन जीरो हो जाए। अगर x plus two less than zero होगा तो इसका नंबर लाइन बनाएंगे तो माइनस टू आ जाएगा बच्चों, plus minus x belong minus infinite से माइनस टू आ जाएगा। देन आफ्टर क्या कर देंगे, ये मॉड कैसे ओपन होता था, माइनस साइन से, तो माइनस साइन से ओपन करेंगे तो x square minus minus become plus, और देखो यहाँ से क्या मिलने वाला है, x square two x plus two greater than zero, ठीक है। अब इसका डी निकाल के चेक करो आप, इसका क्या निकालो आप, डी, डी मतलब डिस्क्रिमिनेंट की बात करें बच्चों, डी निकालोगे आप तो यहाँ देखो ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ। अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ quadratic equation a x square b x plus c से कंपेयर कर दूँ बच्चों, तो ए की वैल्यू यहाँ क्या मिलेगा वन, बी की वैल्यू क्या मिलेगा टू और सी की वैल्यू टू, तो डी निकालेंगे आप। डी क्या होता था, b square minus four a c, ठीक है।
B square minus four A C, तो बी की वैल्यू कितना है, two square minus four into one into two, तो देखो फोर माइनस एट कितना आ जाएगा, minus four which is less than zero. तो आपको इनइक्वालिटी वाले क्लास में बताया था, अगर कोई, अगर हमारे पास कोई इनइक्वालिटी दिया जाए उसका डी लेस देन जीरो हो तो उसका सोल्यूशन क्या लिखते थे हम लोग, इसका सोल्यूशन सीधे लिख सकते हैं एक्स बिलोंग आर लिख सकते हैं। आप देखो इस इनइक्वालिटी के अंदर एक इनइक्वालिटी और आया हुआ है, राइट, तो हम दोनों को क्या करेंगे, इंटरसेक्शन लेंगे। ये बोल रहा है ऑल रियल नंबर, तो ये पूरा रियल नंबर आपने बोल दिया, और ऊपर जो इनइक्वालिटी दिया हुआ है अगर उसकी बात करें तो माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू, तो देखो ये वाला रीजन होगा। तो पहले से हमें सोल्यूशन सेट मिलने वाला है, हमें पहले से आंसर मिलेगा एक्स बिलोंग माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू, ठीक है। आई होप आपको क्लियर होगा। केस सेकेंड पे बात करते हैं बच्चों। देखो केस सेकेंड में हमारे पास क्या होना है, जब लेस देन लेंगे दूसरा केस क्या लेंगे, ग्रेटर देन इक्वल टू की बात करेंगे हम लोग। इफ एक्स प्लस टू जो होगा greater than equal to zero होगा, ठीक है। अगर x plus two greater than equal to zero है तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ से सीधे नंबर लाइन ऑलरेडी बना हुआ है, एक्स बिलोंग माइनस टू से प्लस इनफाइनाइट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना, क्योंकि हम पॉजिटिव वाले लेंगे हिस्सा। अब ये मॉड कैसे ओपन होगा, प्लस साइन से। अगर मॉड प्लस साइन से ओपन करोगे x square minus x minus two plus x हो जाएगा। तो देखो ये और ये कैंसिल हो गया बच्चों, ठीक है। अब ये कैंसिल अगर हो रहा है तो क्या मिल रहा है देखो, तो एक्स स्क्वायर माइनस टू बच रहा है, इसको रूट टू लिख दीजिए आप, रूट टू का स्क्वायर कर दीजिए, तो x minus root two x plus root two आ जाएगा। नंबर लाइन बना लेंगे हम लोग, प्लस माइनस प्लस, तो इसका आंसर मिलेगा बच्चों एक्स बिलोंग माइनस इनफाइनाइट से minus root two union root two से प्लस इनफाइनाइट, ओके। बट ये देखो ये जो आंसर मिला इसके इस इसके अंदर ये सॉल्यूशन मिला है ना, ये फिर इसके अंदर ये सॉल्व किया हमने, ठीक है। तो इसका दोनों कॉमन सोल्यूशन निकाला जाए, माइनस रूट टू से माइनस इनफाइनाइट की बात कर रहे हैं बच्चों, ये रूट टू से प्लस इनफाइनाइट की बात हो रही है, ठीक है। और ये देखो क्या लिखा है माइनस टू, इसमें क्या लिखा है माइनस टू से माइनस इनफाइनाइट, माइनस टू किधर होगा, इधर कहीं होगा, ठीक है। माइनस टू से प्लस इनफाइनाइट, माइनस टू से जैसे प्लस इनफाइनाइट लिखोगे आप, देखो ये एक इंटरवल आ रहा है आपके पास और एक इंटरवल ये आ रहा है बच्चों, तो यहां से जो आंसर मिलेगा माइनस टू से root two union root two से प्लस इनफाइनाइट। एक बात ध्यान रखना, जो इंटरवल के आगे सॉरी जो नंबर के आगे जो इंटरवल बना हुआ है बच्चों वही इंटरवल यहां भरेगा, अपने मन से कोई नहीं लगाएंगे आप, ओके। पहले का आंसर ये मिला है, दूसरे का आंसर ये मिला है, ठीक। अब क्या करेंगे हम लोग, दोनों को जोड़ देंगे, हेंस Solution set for x. तो देखो हमें क्या क्या मिला हुआ है, x बिलोंग माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू यूनियन माइनस टू से रूट टू यूनियन रूट टू से इनफाइनाइट। ओके, तो माइनस टू देखा ओपन है या माइनस टू क्लोज इंटरवल मिलेगा। फाइनली माइनस टू क्या हो जाएगा, काउंट हो जाएगा हमारे पास। तो माइनस इनफाइनाइट से minus root two union root two से इनफाइनाइट बच्चों। तो देखिए कौन सा ऑप्शन हो गया, माइनस इनफाइनाइट से minus root two, root two से इनफाइनाइट, ये B option is the correct option. तो आपने जितना पढ़ा देखो उससे जेई के क्वेश्चन लग जा रहे हैं, ऐसा नहीं कि आप जेई के क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि आपके ऊपर बाउंस कर रहे हैं, ठीक है। 2002 का क्वेश्चन था बच्चों, ठीक है। अभी क्वेश्चन शायद 16 में आया था, 2016 में, वो भी क्वेश्चन मैं अभी लेता हूं आपसे। आई होप आप इस क्लियर है। देखो अगर समझ में ना आए बच्चों फिर मैं कहूंगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर करिए अपने डाउट्स। और नए व्यूवर जो है हमारे बच्चों, आप उसे पर, पर डे अपडेट गेन करने के लिए, मिलने के लिए आप नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको पर डे आपका अपडेट मिलता रहे। देखो जेई का जो क्वेश्चन होता है बच्चों, आप कंसेप्चुअल लेवल पे लगाते हो आप, ठीक है। बाकी जो एग्जाम होते हैं उसमें कंसेप्चुअल कोई ना कोई एक ऑप्शन सही होता है, बट जेई के अगर ऑप्शन में अगर बात करोगे चार के चारों ऑप्शन ऐसे लगते हैं सही है, ठीक है ना। जेई के सारे ऑप्शन ऐसे लगते हैं कि सारे के सारे सही हैं, इसलिए कहता हूँ be careful while solving the question. Okay, चलिए क्वेश्चन और लेते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है सॉल्व फॉर एक्स, यहाँ लिखा है टू की पावर मॉड एक्स प्लस टू लिखा हुआ है माइनस, ये मैं पूरा क्वेश्चन ले रहा हूं बच्चों, जेई में इसका एक केस आया था, ठीक है, शायद सिक्सटीन या फिफ्टीन में जेई का एक ही केस आया था मेंस के पेपर में। मैं इसके पूरे केसेस की स्टडी कर रहा हूँ, ठीक है। अब पूरे केस की स्टडी के लिए आप एक बात ध्यान देखो, कितने मॉड लग रहे हैं, एक मॉड एक्स प्लस टू पे लगा, एक मॉड इसके ऊपर पूरे पे लगा हुआ है, कितने मॉड हो गए, दो मॉड हो गए, ठीक है। अब दो मॉड हो गए तो सोल्यूशन कैसे करेंगे ये समझना हम लोग को है। तो जैसा मैंने बताया बस उसी तरह फॉलो करिए आप। मैंने क्या दो मॉड है तो कितने नंबर लाइन बनेंगे, दो नंबर लाइन बनेंगे, ठीक है। कैसे बनाएंगे उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो एक बात सोचो आप, अगर मैं इस जिस पे मॉड लगा उसको जीरो से कंपेयर करना है, ये बात दिमाग में बैठा लीजिए। मॉड जिसके होता है नंबर लाइन बनाने के लिए जिस पे मॉड लगा रहा था ना उसको जीरो से कंपेयर करते हैं, पूरे को नहीं बेटा। अगर पूरे को अगर जीरो से कंपेयर कंफ्यूज हो जाओगे आप। मॉड के अंदर क्या लिखा हुआ है, एक्स प्लस टू लिखा है, अगर एक्स प्लस टू को जीरो से कंपेयर करेंगे कितना आएगा, माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। तो अगर इसके लिए नंबर लाइन बनाएंगे तो कितना आ गया, माइनस टू आ गया। यहाँ लिख लीजिए मॉड एक्स प्लस टू के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं हम लोग, तो इधर ये प्लस प्लस हो जाएगा, ये इधर ये माइनस माइनस।
Is it okay? अब इसकी बात कर रहे हो आप, अगर आप इसको ध्यान से देखो टू की power x plus one minus one equal to अगर जीरो से कंपेयर करोगे टू की power x plus one equal to one हो जाएगा, और वन को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर जीरो। बेस से में पावर हम कंपेयर कर लो तो कितना आ जाएगा, x plus one equal to zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया बच्चों, माइनस वन। ठीक है, तो माइनस वन किधर होगा, इसके इधर होगा, तो इसके इधर में प्लस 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 हो जाएगा, ये माइनस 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 हो जाएगा। और इसके आगे लिख लीजिए, ये जो नंबर लाइन बनाई है टू की power x plus one minus one के लिए बनाया मैंने। अब मैंने क्या सिखाया था आपको कि दोनों नंबर लाइन को डॉटेड लाइन से जोड़ दीजिए केस समझने के लिए। ये फर्स्ट केस हो गया आपका, ये सेकंड केस हो गया, ये थर्ड केस हो गया। ठीक है, तीन केस हो गए बच्चों। अब तीनों केसेस को हमको वन बाय वन सॉल्व करना है, और जेई में कोई एक ही केस दिया था। ठीक है, अब केस फर्स्ट स्टडी करते हैं बच्चों। इफ एक्स जो हो जाए बिलोंग करे माइनस इनफाइनाइट से माइनस टू में, तो दोनों मॉड कैसे ओपन होंगे बच्चों, माइनस साइन से। माइनस साइन से ओपन होगा तो two to power x plus two हो जाएगा ये, और ये माइनस साइन से ओपन होगा तो माइनस माइनस बिकम प्लस, और प्लस होगा तो साइन में कोई चेंजेस अंदर होगा नहीं बच्चों। तो देखो ये ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब minus one right hand side shift हो गया, क्या लिख सकते हैं हम लोग, वन प्लस वन टू हो जाएगा, और टू की पावर वन लिख सकते हैं। बेस एंड पावर कंपेयर कर लीजिए, x plus two equal to कितना आ जाएगा वन, तो x plus two equal to minus one, x equal to minus three. अब ये माइनस थ्री इस इंटरवल में है, चेक कर लीजिए, ऑफकोर्स है, तो ये हमारा आंसर काउंट हो गया। ओके, ये केस फर्स्ट था बच्चों हमारे पास। केस सेकंड पे चलिए, इफ एक्स बिलोंग, अब देखो इसका प्लस स्टार्ट हो रहा है, क्लोज इंटरवल लगा लो आप यहाँ पे, माइनस टू से माइनस वन, ठीक है। अगर ऐसा है तो ये वाला जो होगा प्लस से ओपन होगा और ये वाला अभी भी माइनस से ओपन होगा, तो क्या लिखेंगे बच्चों, two to power plus x plus two हो जाएगा। अब ये माइनस अगेन ओपन होगा तो अगेन यही लिखा जाएगा हमारे पास, ये अगेन कैंसिल आउट हो जाएगा, टू की पावर एक्स प्लस टू होगा, अगेन टू, टू की पावर वन लिख सकते हैं हम लोग, और यहाँ से अगेन हमें मिलेगा x plus two equal to one, तो यहाँ से मिलेगा x equal to minus one. अब ये माइनस वन इस इंटरवल में है बच्चों, देखो यहाँ पे ओपन इंटरवल में है और ये यहाँ पे x equal to minus one, तो ये काउंट नहीं होगा। ओके, अब बात करें केस नंबर थर्ड की। केस थर्ड हमारे पास जो है, आप ध्यान दो, अब इसका प्लस स्टार्ट हो रहा है तो x बिलोंग वन से इनफाइनाइट, और वन से इनफाइनाइट अगर है बच्चों तो दोनों मॉड कैसे प्लस साइन से ओपन होंगे, टू की power plus x plus two हो जाएगा, और प्लस ओपन हो तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, टू की पावर एक्स प्लस वन हो जाएगा, माइनस माइनस बिकम प्लस हो जाएगा ये।
अब ये plus one plus one cancel हो गया बच्चों, अब माइनस टू उधर उधर जाके प्लस हो जाएगा, टू की power x plus two, two की पावर एक्स प्लस वन, और ये टू जुड़ जाएगा बच्चों, टू इंटू टू की पावर एक्स प्लस वन हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस टू। तो आप देख सकते हो कि दोनों तरफ सेम क्वांटिटी है, ऑलवेज ट्रू है ये। अगर ऑलवेज ट्रू होता तो हमने क्या बताया था कि पूरा पूरा सोल्यूशन सेट ही काउंट हो जाता है, ये पूरा पूरा सोल्यूशन सेट काउंट हो जाएगा। तो hence solution set for x, x belong, आपके यहाँ से पूरा सोल्यूशन सेट मिला है बच्चों, ये लिख दीजिए माइनस वन से इनफाइनाइट यूनियन, और यहाँ से देखिए थ्री मिला, माइनस थ्री मिला है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखो बच्चों क्वेश्चन लगाना है वो तो लग ही जाएगा, बट आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन कैसे लगाया जा रहा है। ठीक है, अब फिर से मैं बोल रहा हूँ जिस पे मॉड लगा रहेगा उसको हम जीरो से कंपेयर करते हैं नंबर लाइन बनाने के लिए। ठीक है, टू की पावर इस पे मॉड है, इसको जीरो से कंपेयर करके नंबर लाइन बनाया आपने, इसके लगा हुआ तो इसके अकॉर्डिंग कर लिया, तो आपने पूरे केस स्टडी कर लिया, आपको जो सोल्यूशन सेट चाहिए वो आपको एग्जैक्टली मिल चुका है। ठीक है, तो क्वेश्चन लगाने के लिए देख रहे हो आप जितना सीखे हो आप उससे सारे क्वेश्चन जेई के लग जा रहे हैं। एकदम पैनिक होने की जरूरत ही नहीं। जेई में सर क्या पूछता है, सर बहुत डर लगता है, डरने की जरूरत ही नहीं बच्चा, जितना बेसिक कंसेप्ट अच्छा होगा उतना ही आप अच्छा वहां परफॉर्म करोगे आप। ठीक है, एक क्वेश्चन और लेता हूं, कल मैंने एक फॉर्मूला बताया तो उस पर ही है क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका सॉल्व फॉर एक्स, और यहां लिखा हुआ है बच्चों ये क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को हम लोग को सॉल्व करना है। ठीक है, इस क्वेश्चन को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। अब देखो सॉल्व करना है तो आपको दिमाग में तुरंत आना चाहिए, अब या तो दो केस बनाए, एक मॉड या तो मॉड सिंगल मॉड, एक ही मॉड दो बार दिया तो एक केस बनेगा, एक या दो केस, एक बार पॉजिटिव ओपन करेंगे, एक बार नेगेटिव ओपन करेंगे। बट अगर इसके अलावा क्या सोच सकते हैं, अगर थोड़ी देर के मैं आपको समझाने के लिए लिख दूं mod x equal to t suppose, तो क्या दिखाई देगा बताओ, टी माइनस फाइव दिखाई दे रहा है आपको, टी माइनस सेवन दिखाई दे रहा है, और लेस देन इक्वल सिंपल तो इनइक्वलिटी होगा जिसका ऑलरेडी लीनियर फैक्टर में है, लीनियर फॉर्म में, तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, प्लस माइनस प्लस ठीक है, इसके अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे आप, टी बिलोंग्स 5 से 7 ये लिखेंगे बच्चों, या 5 less than equal to T less than equal to 7। But T actual में है क्या, टी आप एक्चुअल में रखते हो बच्चों मॉड एक्स है, और आपको मैंने जो फॉर्मूला पढ़ा था उसमें मैंने बताया था कि मॉड एक्स अगर इटसेल्फ ए और बी के बीच में लाई करे तो इसका सोल्यूशन सेट क्या लिख सकते हैं, एक्स बिलोंग माइनस बी से माइनस ए यूनियन ए से बी, ये आपका सोल्यूशन सेट हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए ए और बी क्या है, 5 और 7 है, तो यहाँ से हम सोल्यूशन सेट लिख सकते हैं एक्स बिलोंग माइनस सेवन से माइनस फाइव यूनियन फाइव से सेवन, इसका आंसर हो जाएगा, ये इसका आंसर हो गया बच्चों। ठीक है, आई होप ये आपको क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं आज का जो टॉपिक हम लोग कवर करने वाले थे, मॉड विद इन अ मॉड। ठीक है, मॉड के अंदर मॉड हो तो कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, और जो प्रीवियस जितने भी हमने मॉड का लेक्चर लिखा लिया हुआ उसको ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ेंगे, ये बात ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन से ही समझेंगे उसको भी। अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं समझ में आ रही बच्चों, वीडियो को 2-3 बार रिप्ले करके बार बार देखिए, आपको 100% समझ में आ जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। जैसे क्वेश्चन लिखा हुआ है बच्चों, ये क्वेश्चन दे दिया गया आपको, एक मॉड दिया, उसके अंदर भी एक मॉड हो गया और इक्वल टू 1 दिया हुआ है। ठीक है, देखो सॉल्यूशन करने का तरीका बहुत ईजी है। अब टेक्निक से चाहो तो उससे आपको मैं बेसिक प्रोसेस से भी समझाऊंगा और ट्रिक से भी समझा देता हूँ। पहले ट्रिक वाला जल्द समझा देता हूँ, जल्दी आपको समझ में आ जाएगा। देखो आप इसको फर्स्ट मेथड बोल दे रहा हूँ मैं, ये आपका पहला मेथड है। अगर एग्जाम को तो यही लगाते हैं हम लोग। देखो ये जो दिया हुआ है आपको इक्वल टू वन, वन पॉजिटिव नंबर है, इस पूरे को अगर एक्स मान लिया, इस पूरे यहाँ से यहाँ तक अगर एक्स मान लिया जाए तो मॉड एक्स इक्वल टू 1 है, तो क्या लिखेंगे बताओ आप लोग, plus minus one. Mod x minus one equal to क्या लिख सकते हैं, प्लस माइनस वन, आप माइनस जाके इधर 2 हो जाएगा। अब एक बार हम लोग क्या करें, पॉजिटिव साइन एक बार नेगेटिव साइन, तो एक्स माइनस वन जो होगा प्लस वन माइनस टू हो जाएगा, मॉड एक्स माइनस वन होगा माइनस वन माइनस टू हो जाएगा बच्चों। तो मॉड एक्स माइनस वन जो होगा माइनस वन के बराबर हो जा रहा है, या मॉड एक्स माइनस वन किसके बराबर हो जा रहा है, माइनस थ्री के बराबर। और किसी मॉड की वैल्यू निगेटिव नंबर आ सकता है? नहीं, यहाँ से नो सोल्यूशन मिलेगा आपको।
यहाँ से क्या मिलने वाला है, एक्स इक्वल टू फाइव यहाँ मिलेगा और x equal to five. Finally इसको अगर पूछा जाएगा इसका सोल्यूशन बताइए तो क्या बताएंगे, नो सोल्यूशन, कोई सोल्यूशन नहीं मिलने वाला इसका, ठीक है, क्योंकि मॉड की वैल्यू कभी निगेटिव में नहीं आती है बच्चों। हम जब भी वैल्यू निकालते हैं, हमने बताया था आपको किसके लिए वैल्यू निकालते हैं, पॉजिटिव नंबर्स के लिए। ओके, क्लियर है। चलिए सेकंड मेथड देखते हैं हम लोग। देखो सेकंड मेथड में हम समझाना क्या चाहते हैं, प्रोसीजर वाइज। प्रोसीजर मतलब कैसे क्या करेंगे। ये मेथड वन कंप्लीट हो गया बच्चों, उससे हमने फाइव मिला है, देखते हैं मेथड सेकंड से भी वही मिलता है। मेथड सेकंड जो है मेरा बेसिक प्रोसीजर है, बेसिक से हम लोग फॉलो करेंगे। देखो जब भी mod mod within a mod होता है तो पहले अंदर वाले मॉड को देखा जाता है, बाहर वाले मॉड को नहीं देखा जाता बच्चों। पहले जब जो सबसे अंदर मॉड होगा उसको हम लोग पहले प्रेफरेंस देते हैं, ठीक है। अगर अंदर वाला मॉड क्या लिखा, मॉड एक्स माइनस वन है, इस पर केस बनाएंगे हम लोग, ठीक है। Case first, if x minus one जो है लेस देन जीरो हो जाए तो यहां से आंसर मिलने वाला है एक्स बिलोंग माइनस इनफाइनाइट से वन। देन ये मॉड कैसे ओपन होगा बच्चों, माइनस साइन से, minus x plus one plus two, minus common ले लीजिए, ये जुड़ जाएगा, two plus one minus three हो जाएगा। मॉड बाहर जाके पॉजिटिव बना देगा बच्चों, माइनस साइन है तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और वन कैसा ना पॉजिटिव नंबर, ये तो सिंपल इनइक्वलिटी हो गया, प्लस माइनस वन लिख दीजिए आप, एक बार पॉजिटिव ले लीजिए, एक बार निगेटिव ले लीजिए। पॉजिटिव लेंगे तो वन प्लस थ्री हो जाएगा और निगेटिव लेंगे तो माइनस वन प्लस थ्री हो जाएगा, तो यहाँ मिलेगा फोर और यहाँ मिलेगा टू। अब ये जो नंबर में टू और फोर मिला है बच्चों, क्या इस सोल्यूशन सेट में आ रहा है? जो यहाँ सोल्यूशन सेट दिया हुआ है माइनस इनफाइनाइट से वन, क्या ये दोनों की दोनों वैल्यू क्या इसके अंदर लाई कर रहा है? वन से इनफाइनाइट, माइनस इनफाइनाइट से वन तक की वैल्यू है, ये दोनों के दोनों नहीं आ रही है, किसी काम का नहीं हुआ बच्चों, ठीक है। तो यहाँ से किसी काम का नहीं वाला, ये केस बेकार हो गया। केस सेकंड पे चलेंगे। केस सेकंड क्या कह रहा है बच्चों, फिर से देखिए, केस सेकंड पर अगर हम चलते हैं तो x माइनस वन क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो यहाँ से x बिलोंग वन से इनफाइनाइट मिलेगा, ओके। और इस बार मॉड कैसे ओपन होगा, प्लस साइन से, x minus one plus two हो जाएगा equal to one, x plus one equal to one, ठीक। फिर मॉड कैसे ओपन करेंगे बच्चों, प्लस माइनस, क्योंकि वन कैसा नंबर, पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव ले लीजिए वो निगेटिव ले लीजिए, तो यहाँ से मिलने वाला है ज़ीरो और यहाँ से मिलने वाला है माइनस टू। ये जो दोनों वैल्यू है, ये वैल्यू और ये वैल्यू, क्या ये दोनों सोल्यूशन सेट में काउंट कर रहा है बच्चों? देखो आप, जीरो इसके अंदर नहीं आने वाला, वन से इन्फाइनाइट की बात करें माइनस टू भी नहीं आने वाला, ये भी केस बेकार हो गया। तो आंसर फाइनली आंसर क्या मिलेगा, hence solution set for x, x equal to five, कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा बच्चों, ठीक है। अब इतना बड़ा प्रोसीजर करिए या आपको मैंने जो शॉर्टकट बताया है उससे लगा लीजिए, ठीक है, आपके ऊपर है कैसे सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ओके, तो आपको ये समझना होगा बच्चों खुद से कि हम कैसे समझ रहे हैं, कैसे लगा रहे हैं क्वेश्चन, क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, ठीक है। जब तक आप खुद से सोचेंगे नहीं बच्चों, आपकी कोई हेल्प नहीं करने वाला, ठीक है। कुछ क्वेश्चन है बच्चों जो मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, आप ट्राई करिएगा घर पे, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है आपका, इसे आपको अपने से ट्राई करना है घर पे। Find least integral value of x which satisfies the equation mod x minus 3 plus 2 mod x plus 1 equal to 4. Question number second है बच्चों, solve the inequation 1 minus mod x upon 1 plus mod x greater than equal to 1 by 2. Question number third, for a less than 0 determine all the roots of x square minus 2a mod of x minus a minus 3a square equal to 0. Okay, also Calculate the root if a is greater than 7। ठीक है बच्चों, ये आपका होमवर्क है जो आपको ये जितना मैंने पढ़ा है उसके बिहाफ पे आपको लगाना है, सोचना है, और नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, आपको मैं करके बताना है इसका आपका सोल्यूशन क्या आएगा। जो भी सोल्यूशन आएगा कमेंट बॉक्स में शेयर करिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 2 3 जो भी आपके पास इसका सोल्यूशन क्वेश्चन नंबर डालिएगा, उसके आगे उसका सोल्यूशन लिख दीजिएगा, ठीक है। आई होप आज क्लास आपको समझ में आई होगी पूरी तरीके से बच्चों। अगर समझ में आए तो लाइक करना जरूरी है बच्चों, लाइक करोगे तो मोटिवेशन मिलेगा और अच्छे से हम लोग एनर्जी के साथ और एनर्जी के साथ पढ़ाएंगे नेक्स्ट क्लास में। और नेक्स्ट क्लास जो हमारे होगा बच्चों वो यूजफुल कंसेप्ट थर्ड होगा, जिसपे हम लोग पढ़ने वाले हैं लॉग इन, लॉग के बारे में पढ़ेंगे, लॉगरिथम फंक्शन और एक्सपोनेंशियल फंक्शन पे हम लोग डिस्कस करेंगे। और इस टॉपिक में हम लोग जितना प्रीवियस पढ़ा हुआ है, मॉड पढ़ा हुआ है बच्चों, वो भी कवर कर लेंगे, उसको वापस मॉड के क्वेश्चन उसके अंदर लेंगे, और एज वेल एज आपके इनइक्वालिटी सबको मिक्स करके हम लॉग पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि पूरा रिवीजन करते रहेंगे तब आपको समझ में आएगा। ऐसा नहीं कि लॉग ही लेंगे, लॉग के अलावा जो हमने प्रीवियस टॉपिक जो जो कवर करते चल रहे हैं उसको भी हम लोग इंक्लूड करते हुए चलेंगे, ठीक है। आपको काम क्या है, ये 3 क्वेश्चन दिया, आपको फिर से बोल रहा हूँ कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर डालना है, उसका सोल्यूशन आपको शेयर करना है हमारे साथ। क्लासेस शाम को 7 बजे स्टार्ट होती हैं बच्चों, पर डे आपको JEE classes seven o'clock start होती है, इवनिंग सेवन ओ क्लॉक, ठीक है। जो नए व्यूवर हैं मैं फिर से बोलूँगा बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको पर डे नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो पुराने यूजर्स हैं, व्यूवर हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इससे और भी बच्चों का बेनिफिट हो बच्चों। आज क्लास के लिए थैंक यू सो मच।